आल्या भट को घमन दिखाना पड़ा भारी राजा मॉली ने आल्या भट को दिखाया बहार का रास्ता हाल में ब्लोगबश्टर फिल्म सरकारू वारी पाटा स्टार और टॉलिवूड के प्रिंस महश बाबू अपने अगले प्रोजेक्ट के लिए काम पर लग चुके हैं वो जल्धी बाहुबली और आरारार जैसी ब्लोगबश्टर फिल्में देने वाले साउद के डारेक्टर एसेज राजा मौली की फिल्मे नजर आने वाले है इस फिल्म के चर्चा इन दिनों काफी तेजी से फैंस और इंडरेश्टी में हो रही है महश बाबू के इस फिल्म के लिए फैंस बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं साधी फैंस इस फिल्म के बारे में डिटेल्स पाना चाहते हैं इसी बीच एक खबर ने एक बार फिर से महश बाबू को चर्चाओ का विशे बना दिया है एक्टर ने डारेक्टर एसेज राजा मौली से एक शर्ट रख दी है जो इन दिनों चर्चाओ का विशे बन गई है दरसल बताया जा रहा है कि डारेक्टर एसेज राजा मौली के साथ फिल्म में काम करने के लिए महश बाबू ने एक ऐसी शर्ट रखी है जिसको सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे बताया जा रहा है कि महश बाबू किसी भी बॉलिवूड एक्टरस के साथ काम नहीं करना चाते वही खबरों के माने तो राजा मौली की इस फिल्म में आलिया बड़ और जानरी कपूर नजर आने वाली थी इस खबर के सामने आने के बाद अब अंदाजा लगाया जा रहा है कि फिल्म से इन दोनों बॉलिवूड एक्टरस का पत्ता कट सकता है खबरों के मताबिक महिश बबू अपनी इस अफकमिंग मेगा बजट पैन इंडिया रिलीस फिल्म में किसी टॉलिवूड एक्टरस के साथ ही काम करना चाते है फिर वो चाहे कोई भी हो लेकिन वह किसी भी बॉलिवूड एक्टरस के साथ काम नहीं करना चाते वह एक खबर आ रही थी कि आराराल में आलिया अपने छोटे किरदार से नाराज थी जिसके बाद निर्देशक ने उनको इस फिल्म में लीड डोल देने का वादा किया था जो शायद अब पुरा नहीं हो पाएगा तो दोस्तो आप क्या सोचते हो इस खबर पर अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट में जरूर बताए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल फिल्मी नेचर को सब्सक्राइब करें